स्वागत आप सबका बिग बैश लीग के मैच नंबर सात के अंदर। मुकाबला है यहाँ पे मेलबर्न स्टार्स बनाम पर्थ स्कॉचर्स के बीच में, जो खेला जाएगा एमसीजी मेलबर्न के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के एक बज के पैंतालीस मिनट। तो फिर से आपको एक शानदार मैच देखने को मिलेगा। इस मैच में मार्कस स्टोइनिस कप्तानी करेगा मेलबर्न स्टार्स टीम की। ग्लेन मैक्सवेल इंजर्ड है, उनको हैंड इंजरी हुई है और इस मैच से बाहर है। बट इस टीम के अंदर दो बड़े सुपरस्टार्स प्लेयर्स वापसी कर रहे हैं, बी ए वेबस्टर और मार्क स्टेक्टी। दोनों रिसेंटली पाकिस्तान के अगेंस्ट प्रैक्टिस मैच खेल रहे थे। तो देखते हैं इस क्लैश के अंदर क्या होता है। इस वीडियो में टोटल 82 स्लाइड्स है जो आपको हेल्प करेगी बेस्ट फैंटेसी टीम बनाने के अंदर। तो पूरा वीडियो देखना, जो आपको क्वेश्चन मार्क्स है क्या मार्कस स्टोइनिस गेंदबाजी करेगा, कौन से प्लेयर्स को कैप्टन बनाना है, उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। बट सबसे पहले पिच रिपोर्ट देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो पिच है ना ये भाई सब ट्रिकी रहती है। रिसेंटली इस वेन्यू के ऊपर वुमन बिग बैश लीग का मैच हुआ था पंद्रह दिन पहले। तब पिच कैसी थी, क्या हुआ था यहाँ पर, क्या ऑब्जर्वेशंस थी, उसके बारे में बात करूंगा। कितना पे बॉल स्विंग होता है, कितना स्पिन होता है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। फिर हर एक प्लेयर के स्टैट्स देखेंगे, head to head numbers, venue numbers, player का फॉर्म, फिर लास्ट में हर एक प्लेयर का मैचअप देखेंगे, कौन सा बैटर किस बॉलर के सामने आउट हुआ है, ये जानना भी बहुत जरूरी है। तो पूरा वीडियो देखना, आपको मजा आ जाएगा। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फायदा है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। एक बजे टॉस होगा, एक पैंतालीस को मैच स्टार्ट होगा। तो पिचर्स की फोटोज हो गई, प्लेइंग इलेवन हो गया, फाइनल टीम्स हो गई, ये सब आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है। टेलीग्राम नहीं है तो व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर सकते हो, इसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। एमसीजी मेलबर्न ऐतिहासिक स्टेडियम है ये, हिस्टोरिकल ऐतिहासिक, बहुत ही प्यारा व्यू आता है स्टेडियम का। तो आप देखें बहुत ही बड़ा प्लेइंग एरिया होता है यहाँ पर। तो इस वेन्यू के ऊपर लास्ट मैच खेला गया था टी ट्वेंटी का 25 जनवरी 2023 को। मैच था मेलबर्न स्टार्स बनाम सिडनी थंडर के बीच में। क्या होता इसके अंदर आप देखो, हुआ कुछ नहीं। पहले आती है मेलबर्न स्टार्स की टीम, जो होम टीम है यहाँ की, वो 120 बना पाती है, मतलब 120 का टारगेट देती है, सात विकेट गवा के सिडनी थंडर चेस करने आती है और करीबन सात बॉल रहते टारगेट चेस कर जाती है और तीन विकेट से जीत दर्ज करती है। फिर इससे पहले ब्रिस्बेन हीट का मैच हुआ था, हुआ गया उसके अंदर आप देखो, इसके अंदर मेलबर्न स्टार्स होम टीम ने 160 का टारगेट दिया सात विकेट गवा के। फिर चेस करने आई यहां पर ब्रिस्बेन हीट, मैट रेनशो ने एक ऐतिहासिक पारी खेली, नब्बे नाबाद की और लास्ट बॉल पे चौका मार के अपनी टीम को जीत दिलाई थी। फिर इससे पहले 108 बना, 10 विकेट गिर गए, ये बनाया था एडिलेड स्ट्राइकर्स ने। फिर home team Melbourne Stars chase करने आती है, 15 ओवर के अंदर टारगेट चेस हो जाता है और टीम मेलबर्न स्टार्स 9 विकेट से जीत दर्ज करती है। फिर उससे पहले एक सौ तिहत्तर बना, जो टीम चेस करने आती है वो एक बॉल रहते टारगेट चेस कर जाती है। 141 बना टारगेट, यहाँ पर चेस नहीं हुआ, टीम 108 पे रुक गई 9 विकेट गवा के। 183 बना, जो टीम चेस करने आई 145 पे 9 विकेट गवा देती, टारगेट चेस नहीं कर पाती। तो आपको ये ध्यान रखना है जो वेन्यू है ये एमसीजी मेलबर्न है, मेलबर्न स्टार्स का होम ग्राउंड है। मेलबर्न स्टार्स यहाँ पे 60 मैचेस खेल चुकी है, 33 मैचेस जीत चुकी है और करीबन 27 मैचेस यहाँ पर हारी है। ठीक रिकॉर्ड है, पर स्कॉचर्स 7 में से 3 मैच जीती है, 5 मैचेस यहाँ पे आई मीन 4 मैचेस हारी है। बैटिंग फर्स्ट 13 मैचेस जीते गए हैं, चेस करते हुए 15 मैचेस जीते गए, ज्यादा फर्क पड़ता नहीं है। और हल्का सा आपको यहाँ पे स्विंग भी देखने को मिलता है, मैं अभी आपको ग्राफिक्स दिखाऊंगा। प्रति ओवर 7.5 के आसपास रन बनते हैं, 160 यहाँ पे एक अच्छा एवरेज स्कोर, फाइटिंग स्कोर माना जाता है because of the big boundary dimensions. अब देखो इस वेन्यू में जो लास्ट मैच हुआ था Melbourne Stars versus Sydney Thunder का 25 जनवरी को, उस गेम में 5 विकेट पेसर का था, 8 विकेट वहां पे स्पिनर्स के थे। ओवरऑल विकेट कॉलम लास्ट 28 मैचेस के अंदर पेसर्स ने 210 विकेट निकाला है। पहली पारी में 115, दूसरी पारी के अंदर 95 है। राइट आर्म पेसर का 170, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 40 विकेट है। स्पिनर्स भी अच्छी गेंदबाजी करते हैं, कारण यह है कि बड़ी यहाँ पे बाउंड्री डायमेंशंस होती है तो स्पिनर्स बॉल को फ्लाइट दे सकते हैं, अपना जिगरा रख के गेंदबाजी कर सकते हैं। 112 विकेट पहली बारी में 58, दूसरी पारी के अंदर 54 है। ऑफ स्पिनर्स का 21, लेग स्पिनर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, 65 विकेट है। और लेफ्ट आर्म चाइनामैन का 12, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 14 विकेट है। अब मैं आपको लेके चलता हूं पिक्चर्स के फोटोज की तरफ। रिसेंटली इस वेन्यू के ऊपर 24 या तो 25 नवंबर को, डेट शायद मेरे को याद नहीं आ रही है, इसी साल, तो आप कह सकते हो 15-20 दिन पहले वुमन बिग बैश लीग का यहाँ पे मैच हुआ था मेलबर्न डार्बी का, लड़कियों का, Melbourne Stars versus Melbourne Renegades का। तब पिच ऐसी दिखी थी, ये दिख रही है आपको लेफ्ट साइड के अंदर, ये देखो मैंने निकाली थी भाई साहब पिच की फोटो, मेरे को पता था फ्यूचर में काम आएगी। और जब लास्ट ईयर यहाँ पे कुछ मैचेस हुए तो पिच ऐसी थी। सबसे लेटेस्ट फोटो यह है लेफ्ट वाली, फिर उससे पुरानी फोटो यह है। तो देखते हैं कैसी पिच रहेगी। ये देखो लास्ट टाइम जब मैच हुआ था पिच पे स्विंग देखने को मिला था और अच्छा खासा यहाँ पे बॉल स्विंग होती है वैसे। ये देखो पिच स्विंग की बात करें 1.3 डिग्री एवरेज टर्न देखा जाता है। स्विंग सबसे ज़्यादा पूरे ऑस्ट्रेलिया के अंदर एमसीजी के ऊपर देखा गया है, 1.8 डिग्री स्विंग होता है, ठीक है। और सामने की बाउंड्री 78 स्क्वायर आपको यहाँ पर 75 मीटर तक बाउंड्री देखने को मिल सकती है। ये स्टेडियम का व्यू देखो आप, क्या व्यू आता है भाई साहब। ये स्टेडियम है, पीछे आपको एक और मार्वल स्टेडियम दिख जाता है। और ये देखो आप क्या व्यू आ रहा है भाई साहब, बड़ी बड़ी इमारत है एमसीजी मेलबर्न की। ये देखो this is the picture stadium. और पास ही के अंदर स्टेशन है यहाँ पे रेलवे का, इसलिए आपको बहुत सारी पटरी दिखती है राइट साइड के अंदर स्टेडियम के। तो ये स्पेशल पिच रिपोर्ट है फ्रॉम the MCG Melbourne. कैसी लगी मेरे को कमेंट करके बताना। चैनल पर न्यू सब्सक्राइब करो, घंटे बटन दबा दो, और फाइनल पिक्चर्स की फोटोज मैं आपको टेलीग्राम पे पोस्ट करके दे दूंगा।
टीम न्यूज़ की बात करते हैं, मार्क शक्ति वेबस्टर वापसी कर रहे हैं और दोनों हैरिस रॉफ भी इस मैच में आपको दिखेंगे। पर्थ स्कॉचर्स के अंदर वही सेम स्क्वाड है। जैक क्रॉली अगले मैच से आ जाएंगे, एट मोस्ट ऐसा सुनने में आ रहा है। अभी तो यूके के अंदर थे वो। दोनों टीम्स ने बाईस मैचेस खेले, मेलबर्न स्टार्स आठ जीती है, पर्थ स्कॉचर्स तेरह जीती, एक मैच नो रिजल्ट गया है। टॉम रॉजर्स ओपन करेगा सैम हार्पर के साथ, जो बर्न्स आएंगे one down, Beau Webster, Marcus Stoinis, Hilton Cartwright, Liam Dawson, Asim Amir, Mark Stracke, Haris Rauf, Joel Paris. Nathan Coulter Nile भी मेरे हिसाब से बाहर जाने चाहिए और देखते हैं क्या होता है इस टीम के अंदर। Perth Scorchers Spence Ganazi open करेगा कूपर कॉनोली के साथ, एरन हार्डी वन डाउन है, Josh Inglis two down, Ashton Turner, Laurie Evans, Nick Hobson, Hamish McKenzie, Jhye Richardson, Andrew Tye, Jason Behrendorff आपको खेलते हुए दिखेंगे। मैट केली को खिलाया जाना चाहिए, बहुत अच्छे नंबर्स इस बंदे के। प्लेयर के स्टैट्स देखते हैं। अच्छा, पर्थ स्कॉचर्स ने अपना अननेम्ड स्क्वाड डिक्लेयर किया है। अभी जस्ट मैंने दो मिनट पहले चौक किया, चेक किया था, मैं कब से वेट ही कर रहा था यार स्क्वाड आए स्क्वाड आए, इनका आता ही नहीं स्क्वाड। शाम को छः सात बजे तक कभी कभी स्क्वाड आता है। टॉम रॉजर्स तीन मैचेस में इकसठ रन से एक सौ पच्चीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट बीस, चेस के ऊपर बत्तीस नौ। इस वेन्यू के ऊपर इसने छह मैचेस खेले, वन एटी वन रन है। बैटिंग फर्स्ट बीस, फोर्टी एट, छब्बीस, पैंतीस, चेस के ऊपर एक इक्यावन नाबाद। लास्ट टाइम इस सीजन के अंदर इस वेन्यू पे बहुत अच्छा खेला था बंदा। फॉर्म एक सात, फोर्टी टू, ग्यारह, अड़तीस, पैंतालीस, चौदह, पैंतीस, फोर्टी वन, छब्बीस, सत्ताईस है। प्रैक्टिस गेम्स में इसने रन बनाया था। अगर आपने प्रैक्टिस मैच के स्कोर कार्ड नहीं देखे हैं तो आप क्या करना, यूट्यूब पे जाना और जो पहला मैच था बिग बैश लीग का, हीट वर्सेस स्टार, आप टाइप करना स्पेस Stats Guruji लिखना। मेरी वीडियो में जस्ट प्लेइंग इलेवन के बाद मैंने प्रैक्टिस मैच के स्कोर कार्ड शो कर रखे हैं, तो अब वो जाके देख लेना। सैम हार्पर नौ मैचेस में 205 रन से 26 की औसत, 135 का स्ट्राइक रेट है, छह कैच दो स्टंपिंग करी इसने। बैटिंग फर्स्ट सैंतीस, तिहत्तर, बत्तीस, चेस के ऊपर छत्तीस, पंद्रह, पाँच, चार, जीरो, नाबाद दो। वेन्यू पे नौ मैचेस में 140 के आसपास रन, एक सौ उनतीस का स्ट्राइक रेट, सात कैच चार स्टंपिंग। अब बैटिंग फर्स्ट पाँच तीस बारह तिरसठ उन्नीस जीरो, चेस के ऊपर दो सात एक। ये सरप्राइज प्लेयर है, इसका दिन हुआ तो चलेगा, वरना भाई साहब ये भी ठंडी की मीठी गोली आपको देके जा सकता है। फॉर्म चार जीरो फोर्टी सेवन आठ नाइन्टी सिक्स है। जो बर्न्स बारह मैचेस में टू थर्टी नाइन रन है, चौबीस की औसत, एक सौ छब्बीस का स्ट्राइक रेट है, चार थर्टीज है। थर्टी मतलब समझते हो तीस से पचास के बीच में कितने बार स्कोर किया है। बैटिंग फर्स्ट चार मैच में ग्राउंड में, चेस के ऊपर सात मैच में वन फोर्टी एट रन है। इस वेन्यू पे पांच मैच में नाइन्टी सिक्स रन है, बैटिंग चार बार करी है। बैटिंग फर्स्ट ट्वेंटी सेवन, चेस के ऊपर फोर्टी नाबाद, अठारह नाबाद नौ। ये भी लास्ट गेम में हल्का सा चोटिली था। ये पूरी टीम भाई साहब अलग ही है। देखते हैं तो आप जैम्पा चले गए इस टीम से, फिर आपको स्टैक्टी आए, बट देखते हैं मैक्सवेल इंजर्ड हो गए हैं, मार्कस स्टोइनिस का फॉर्म क्वेश्चन मार्क है। बीओ वेबस्टर ये बंदा भाई साहब फॉर्म के अंदर, फॉर्म की बात करें उस बंदे का नाम ना आए। आठ मैच में 242 रन है, 141 का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट आठ, फिफ्टी नाइन नाबाद जीरो, चेस के ऊपर छियासठ, सिक्सटी सेवन नाबाद सड़सठ है, दो तिरसठ 43। वेन्यू के ऊपर 15 मैच 212 रन से 110 का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट 19 29 2 54 नाबाद 4 नाबाद 24 8 36 14, चेस के ऊपर 14 नाबाद 8। और इसका रिसेंट फॉर्म देखो, 47 रन 0 विकेट, 10 रन 2 विकेट, 42 रन 1 विकेट, 65 रन 0 विकेट। मार्च कप में बहुत अच्छे फॉर्म में था ये तस्मेनिया के लिए। मार्कस स्टोइनिस 13 मैचेस में 258 रन है, 29 की औसत है, 4 थर्टीज है भाई के, 9.2 की इकोनॉमी, 19 का स्ट्राइक रेट है, 7 विकेटें हैं। बैटिंग फर्स्ट 5 मैच में 51 रन है, चेस के ऊपर 8 मैच में 207 रन है। गेंदबाजी करने आ सकता है, इस मैच में मैक्सवेल नहीं है, ये खुद कप्तानी करेंगे तो ये अपने आप को आगे ढकेल सकते हैं, पुश कर सकते हैं कि भाई मैं बॉलिंग कर लेता हूँ। वेन्यू के ऊपर 41 मैच में 1000 रन है, 16 विकेटें हैं, एक शतक, 6 अर्धशतक है और 4 बार 30 है। इनका फेवरेट वेन्यू एमसीजी। देखते हैं किस तरह से इनिंग्स खेल पाते हैं यहाँ पर। Expecting to score good. Cartwright 8 matches में एक सौ सड़सठ रन है, 33 की औसत, बैटिंग फर्स्ट 58 नाबाद 36, चेस के ऊपर 19 23 नाबाद 12 10 8। वेन्यू के ऊपर 20 मैचेस में 45 की औसत है, लगभग 500 रन है, 2 अर्धशतक है। बैटिंग फर्स्ट में 11 मैच में 400, चेस के ऊपर 7 मैचेस के अंदर 104 रन है। ये वेन्यू इनको बहुत रास आता है। लास्ट गेम में भी ये ड्रीम टीम का असर आता था, लगभग 50-60 पॉइंट देखिए, या कैचेस अच्छे पकड़ता है और बैटिंग भी बहुत अच्छी कर लेता है। ये हिटर ऑफ the ball, छक्के मारता है, बोनस मिलता है। लियम डॉसन इस वेन्यू पे खिलाता है फॉर इंग्लैंड, विकेटलेस गया था बॉलिंग सेकंड करते हुए, 2 ओवर के अंदर कुछ भाई ने 24-23 रन दे दिए थे। औसम अमीर डेब्यू खराब रहा भाई का, दोनों स्पिनर्स का डेब्यू खराब रहा, दोनों विकेटलेस गए थे। देखते हैं क्या कर पाते हैं इस गेम के अंदर, बड़ी बाउंड्रीज है, मौका मिलेगा गेम में आने का। स्टैक्टी 26 रन 11 मैच में 7 विकेट, 10 की इकोनॉमी है हेड टू हेड के अंदर। बॉलिंग फर्स्ट 5 मैच में 3, बॉलिंग सेकंड 6 मैचेस में 4 विकेट है। वेन्यू पे 3 मैच में 4 विकेटें हैं, बॉलिंग फर्स्ट 2 में 3। अच्छा गेंदबाज है, क्वींसलैंड से आता है, गति है इसके पास, अच्छी लाइन लेंथ, स्विंग कराना जानते हैं। हैरिस रॉफ 3 मैचेस में 5 विकेटें बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, इस मैच में आपको खेलते हुए दिखने चाहिए। 9 मैचेस में 15 विकेट, बॉलिंग फर्स्ट 3 मैच में 6, बॉलिंग सेकंड 6 मैचेस में 9 विकेट, एक बार विकेट लस गया है। फॉर्म 0 3 1 35 रन 3 विकेट, विकेट टेकर है सब जानते हैं, Haris Rauf the wicket taking machine. Joel Paris का 2 मैच में 1 विकेट, महंगी इकोनॉमी है 11 की। वेन्यू के ऊपर 2 मैच में 1 विकेट है, 11 की इकोनॉमी है। यह वैसे तो खुद वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का है और अगेंस्ट वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया खेलेगा इस मैच में पर्थ के खिलाफ। निक लार्किन के स्टैट्स दिए हुए हैं, Jonathan Marlowe, Campbell Kellaway, Brodie Koch, 2 matches में 1 विकेट, वेन्यू पे 6 में 6। स्कॉटी बॉलर नहीं दिखेंगे आपको। कॉरर रिचुचौली अच्छा गेंदबाज, ऑफ स्पिन डालता है। ऑली स्टोन, नाथन कुल्टरनाइल 7 मैच में 6 विकेट, एटीट्यूड में वेन्यू के ऊपर 22 मैचेस में 23 विकेट है। मैक्सी के नंबर्स दे दिए हैं हिमाद भाई। अब देखो पिछले गेम में स्टार्टिंग और ऑली स्टोन का था, जॉल पेरिस का दूसरा, 15वां, 17वां, 20वां, ओसामा का 6वां, 10वां, लियम डॉसन का 8वां, 12वां, 14वां। इस मैच में पावर सर्ज में डालेगा, मैंने लिख के रखा आपके लिए, टेंशन वाली बात नहीं है। हैरिस रॉफ और मार्क स्टैक्टी, डेथ ओवर में Mark Stracke, Haris Rauf, Joel Paris, नई गेंद मार्क स्टैक्टी, जॉल पेरिस लेंगे।
इसका नाजी अच्छा क्रिकेटर है, लास्ट गेम में डक पे आउट हुआ, अनलकी रहा, जो विकेट था वो सही नहीं था मैच खेलने के लिए, पिच कंडीशंस डेंजरस थी और वहाँ पे एलबीडब्ल्यू करार दिया, जो बॉल छः इंच ऊपर गई थी स्टंप के, रिव्यू नहीं लिया भाई ने। देखते हैं, कंसिस्टेंट प्लेयर रहता है तीस चालीस रन वाला। Cooper Connolly head to venue नहीं खेला, फॉर्म छः रन तेरह रन एक विकेट, दो रन एक विकेट, फोर्टी टू रन, पच्चीस रन जीरो विकेट। देखते हैं, प्रैक्टिस गेम में इसने नाइन्टी सिक्स किया था और दो विकेट निकाले थे। एरन हार्डी चार से तीन से चार ओवर डालेगा, बैटिंग भी करेगा, सात मैचेस में सिक्सटी नाइन रन और टॉप कैप्टनसी ऑप्शन है। बैटिंग फर्स्ट दो पाँच पंद्रह नाबाद तीस, चेस के ऊपर सत्रह, वेन्यू के ऊपर दो मैच खेला है, बैटिंग एक भी बार नहीं आई है। बॉलिंग करी इसने पाँच ओवर दो मैचेस में, बॉलिंग फर्स्ट में विकेटलेस, बॉलिंग सेकंड में विकेटलेस, इकोनॉमी ग्यारह की रही थी। जॉश इंग्लिश आठ मैचेस में 203 रन, चौंतीस की औसत, छह कैच एक स्टंपिंग है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में 101 रन है, अच्छा प्रदर्शन रहा है, छब्बीस तेईस, चेस के ऊपर बारह चालीस है। एस्टन टर्नर पंद्रह मैच तीन सौ पच्चीस रन है, एक सौ तिरसठ का स्ट्राइक रेट, दो फिफ्टीज है। बैटिंग फर्स्ट नौ मैच में दो सौ सत्रह रन है, चेस के ऊपर चार मैच में एक सौ आठ रन है। वेन्यू पे एमसीजी पे छह मैचेस में एक सौ दो रन है, दो विकेट है। बैटिंग फर्स्ट अठारह अठारह नाबाद, चेस के ऊपर एक, फोर्टी थ्री नाबाद, बाईस नाबाद, बहुत अच्छे नंबर्स हैं इनके। लॉरी वांस दो मैचेस में इकहत्तर रन, बैटिंग फर्स्ट दो sixty nine, one forty five का स्ट्राइक रेट है, वेन्यू पे नहीं खेला। One of the classiest batter दिखता है जब ये फॉर्म में होता है, टाइमिंग बहुत अच्छी रहती है इसकी और हिटर ऑफ द बॉल है। हॉब्सन चार मैच में 93 रन, नीचे आएगा तो एग्जाम थोड़ा कम हो। हेमेश मैकेंजी चाइनामैन स्पिनर है और देखते हैं इसका सफ़र कैसे जाता है इस बिग बैश लीग के अंदर। Andrew Tye the birthday boy, जिस दिन मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उस दिन एंड्रू टाई का बर्थडे है। जी हाँ, मैं एक दिन पहले वीडियो शूट कर रहा हूँ बारह तारीख को, और बारह तारीख को उनका बर्थडे आता है। यह मैच तेरह को वैसे। चौदह मैचेस में सत्ताईस विकेट है against Melbourne Stars, top grand league pick हो सकता है। आ, अच्छा क्रिकेटर, बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में नौ, बॉलिंग सेकंड दस मैच में सीधा अठारह विकेट है इसका, दो बार विकेट लग गया। वेन्यू पे आठ मैच खेला है, बॉलिंग सात बार करी है, नौ विकेट निकाले, बॉलिंग फर्स्ट तीन मैच में छह, बॉलिंग सेकंड चार मैचेस में तीन विकेट है। ये तगड़ा क्रिकेटर हो सकता है, player to watch out. Behrendorff number साधारण है, ग्यारह मैच में दस विकेट, बट फॉर्म इसका कमाल का है, ड्रॉप मत करिए। तीन मैचेस में तीन wicket, bowling first, bowling second आठ मैच में सात। वेन्यू के ऊपर पांच मैच में सिर्फ एक विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट में एक मैच में जीरो, बॉलिंग सेकंड तीन मैच में एक विकेट। इकोनॉमी बहुत अच्छी है, सिक्स की है, बट इसको टीम इस वेन्यू के ऊपर मोस्टली डिफेंस करके निकाल जाती है। मैथ कैली तीन मैचेस में दस विकेट, यह है player to watch out. Venue के ऊपर एक मैच में तीन विकेट है। सैम वाइटमैन, एस्टन एगार नहीं दिखेंगे, लेंस मॉरिस नहीं दिखेंगे, मिच मार्श नहीं दिखेंगे, जैक क्रॉली आपको अगले मैच से दिखेंगे। Starting over Jhye Richardson, Jason Behrendorff, Aaron Hardie. Death के अंदर Jason Behrendorff, Jhye Richardson Andrew Tye, power में एंड्रू टाई जया रिचर्डसन दिखेंगे। टॉम रॉजर्स का मैचअप किसके सामने? बेरेंडॉफ जया के सामने। दोनों आपको पावर प्ले के अंदर चार ओवर डालते हुए दिखेंगे, दो दो ओवर डालेंगे दोनों, और ये उनके सामने फंसा एक एक बार। तो देखते हैं कैसा खेल पाता उनको। Sam Harper against Ashton Agar, Kelly सात बॉल आठ रन, तीन इनिंग्स में एक बार आउट किया है। जया ने इसको उन्नीस बॉल में चौबीस रन देके चार इनिंग्स में एक बार आउट किया है। लेफ्ट आर्म चाइनामैन के सामने फंसता है, ग्यारह इनिंग्स में चार बार आउट हुआ है, फोर्टी डबल में फोर्टी थ्री रन है। सामने Hamish McKenzie left arm chinaman होगा। Joe Burns against Andrew Tye, इकतीस बॉल इक्यावन रन, छह इनिंग्स में चार बार आउट किया है। Beau Webster against Andrew Tye, उन्नीस बॉल सत्ताईस रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट हुआ है। जय बेरेंडॉफ ने एक एक बार चलता किया है। Marcus Stoinis against Andrew Tye, दस इनिंग्स में चार बार आउट किया है, फोर्टी फाइव बॉल के अंदर एटी फोर रन है। और तो और जया ने इसको सात इनिंग्स में दो बार आउट किया हुआ है, तैंतीस बॉल के अंदर उनतीस रन देके। कार्टराइट की बात करें तो कोई खास मैचअप नहीं है, प्लेयर बहुत अच्छा है वैसे। Jonathan Marlowe, Liam Dawson, Osama Mir, Maxwell, सबके नंबर्स हैं। कैम्बन कैलवे, इमाद, स्टेफन इसकानाजी। स्टैक्टी के सामने पहली बॉल पे आउट हुआ है। इमाद के सामने, कॉरे और रकचौली के सामने पांच बॉल में छह रन है। Aaron Hardie against Nathan Coulter Nile, दस बॉल पांच रन और दो इनिंग्स में एक बार आउट किया हुआ है। जॉश इंग्लिश की बात करते हैं, कोई खास मैचअप नहीं है भाई का। हैरिस रॉफ परेशान कर सकते हैं, छः छः बॉल में तेरह रन देके दो इनिंग्स में एक बार आउट किया हुआ है। Laurie Evans against Haris Rauf, दो इनिंग्स में दो बार आउट किया, अठारह बॉल में सत्ताईस रन देके। Ashton Turner versus Scotty Boland, but वो दिखेंगे नहीं आपको। स्टोइनिस ने एक बार आउट किया, सत्रह बॉल में फोर्टी वन रन देके। कुल्टर ने दस बॉल में सत्रह रन देके एक बार आउट किया है। ये सब प्लेयर्स आपको शानदार दिखे। निकलसन का कोई खास मैचअप नहीं है। और बिग बैश लीग के अंदर आपको सीरीज लीडर बोर्ड देखने को मिलती है, जिसका अर्थ ये होता है फोर्टी सेवन रुपीज़ की ग्रैंड लीग होती है, वो खेलो। और पूरे टूर्नामेंट के अंदर चालीस मैचेस होते हैं नॉर्मल ग्रुप स्टेजेस के, चार पांच मैच प्लेऑफ के होते हैं। उन सबको काउंट करके आपके पॉइंट्स कैलकुलेट होंगे, जिनके सबसे ज़्यादा पॉइंट्स होंगे हर एक मैच को मिला मिला के पॉइंट्स कैलकुलेट होंगे, एड ऑन होंगे। तो जो पहले रैंक पे फॉर्चूनर, दूसरे पे मारुति सुजुकी, तीसरे पे टाटा हरियर, ऐसे करते करते अगर आप तीन सौ तक आते हो तो आपको एक हज़ार रुपये मिल जाते हैं। या फिर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो, स्मॉल लीग्स खेलते हो, तो भी आपको रिटर्न्स मिल सकते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ जहाँ से आपको कुछ फायदा मिल रहा हो क्यों ना लेना। पहले रैंक पे एमजी, दूसरे पे हुंडई, तीसरे पे महिंद्रा, चौथे पे निशान। तो फ़ायदा उठाइए, इससे मेरा भी फ़ायदा है, मेरे को भी एफिलिएट मिलेगा, कुछ सारा मिलेगा, प्लस आपका ये फ़ायदा है कि जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है वो आपको थोड़ा सा रिटर्न मिल सकता है। तो दोनों साइड को मैं बैलेंस आउट करने की कोशिश कर रहा हूँ। लिंक मैंने आपको नीचे दिया, आप ट्राई अप कर सकते हैं। कॉमन कैप्टन मैं खुद खेलता हूँ, आपको दिखूंगा। एरन हार्डी, बी वेबस्टर, अलग जाना तो जॉश इंग्लिश, एंड्रू टाई है, मार्कस स्टोनिस, हैरिस रॉफ का रोटेट कर सकता है। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ फटाफट। और आपको जान के आश्चर्य होगा, इस मैच के बाद आपको बिग बैश लीग सीधा 19 दिसंबर को दिखेगी। क्यों? कारण यह है कि आपको पता होगा 14 तारीख से पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है पर्थ के अंदर। तो इस वजह से बिग बैश लीग को बीच में रोका जा रहा है और आपको दिखेगी यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिकेट टेस्ट मैचेस की। तो यार क्या ही बोले, कौन सा रूल बना दिया लोगों ने। फिलहाल मैंने यहाँ पर कैप्टन किया है हार्डी को, वाइस कैप्टन मार्कस स्टोइनिस है। इस मैच में स्टैंडिंग कैप्टन होंगे जॉश इंग्लिस, स्टीफन स्कनाजी। आप चाहे तो जॉश इंग्लिस को भी वाइस कैप्टन कर सकते हो। Webster, Haris Rauf, Osama Mir, Mark Stracke, Cooper Connolly को आप लेके जा सकते हो। अगर आप ध्यान से कुछ चीज़ों को देखते हो आपको समझ में आएगा जो नई गेंद का अटैक है मार्क स्ट्रैक्टी का रहेगा और आपको जोल पेरिस का दिखेगा। वो दोनों गेंद का स्विंग कराते हैं। स्टैक्टी की लाइन लेंथ अच्छी रहती है, जोल पेरिस एक तो पुराना स्टार क्रिकेटर रह चुका है तो थ्रेट रह सकता है स्कनाजी और कॉपर कॉनली के ऊपर। हैरिस रॉफ इंपॉर्टेंट रहेगा इस मैच में खेलता है। मैं रिपीट करता हूँ, Melbourne Stars is yet to declare the squad, but जितनी मेरे को न्यूज़ मिली है सोर्सेस से इस मैच में फिट है, अवेलेबल है और आ जाना चाहिए। जॉश इंग्लिस इंपॉर्टेंट है, सैम यहाँ पर आप रोटेट कर सकते हैं, बट सामने वही बात है, बेरेंडॉफ जया जैसे गेंदबाज होंगे, नई गेंद से क्या उनको खेल पाएगा ये? ऐसे बेरेंडॉफ के सामने आउट नहीं हुआ अभी तक ये। जो बर्न्स थोड़ा सा रिस्की है। एस्टन टर्नर, इसके नंबर्स बहुत अच्छे हैं, स्पेशली आप वेन्यू पे देखो चाहे हेड टू हेड के अंदर देखो, रोटेट कर सकते हैं। थ्री डाउन आपको बैट करता हुआ दिखेगा। कार्टराइट भी थ्री डाउन आता है, सेम वही गेम स्टाइल है, बैटिंग फर्स्ट में और स्पेशल हो सकता है। इस वेन्यू पे इसको खेलना बहुत पसंद है। लॉरी इवांस रोटेट करना ग्रैंड लीग के अंदर, इसका नाजी को फिलहाल नहीं रखा है, पूरा बीस ओवर उसको खेलने का मौका मिलेगा। Fraser Rogers hit and miss type player है प्योरली, और किसी को भी आड़े में ले सकता है, अच्छी बैटिंग कर लेता है, देखते हैं। प्रैक्टिस गेम्स में इसने बहुत अच्छे रन बनाए, डोमेस्टिक के अंदर विक्टोरिया के लिए भी इसने बहुत अच्छी बैटिंग करी थी। टॉम रॉजर्स ने रोटेट करना कुछ टीम्स में। मार्कस स्टोइनिस इंपॉर्टेंट है, Hardy important, Webster must pick है, लियम डॉसन आप चाहे तो रोटेट कर सकते हैं। कॉपर एंड कॉली ग्रैंडली खेल रहे हो तो एक आध दो टीम इसको भी ट्राई कर लेना। जया जया बेरेंडॉफ एंड टाई, ये तीन तो मस्ट पिक हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं हैरिस रॉफ की तरफ, या फिर आप जाइए जोल पेरिस बॉलिंग फर्स्ट में और नेक्स्ट एक्टी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है। वैसे औसम अमीर मैंने लिया है, एक्सपेक्ट करूंगा तीन से चार ओवर डाले। बड़ी यहाँ पे डायमंड्स होती है स्टेडियम की, तो अच्छा रोल होना चाहिए, इसके पास हाइट भी है। और हमेश मैकेंजी ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो। देखते रहिए Stats Guruji, मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर। Love you guys, see you soon and all the best for this class.